जबलपुर जिले के एक शास्की स्कूल का ऐसा मामला सामने आया है जहां का प्राचार्य विगत कई सालों से स्कूल में प्रहाने वाली अतिति शिक्षिका को शारीरिक संबंध बनाने के लिए दबाव डालता आ रहा है। ताज्युप की बात तो यह है कि पीडित शिक्षिका महिला द्वारा इस बात की शिकायत संबंधित थाने की पुलिस को की गई। परन्तु इसके बाद भी पुलिस द्वारा कोई कार्यवाही नहीं की गई। इस बात की खबर जब कांग्रेस पार्टी के कार्यकरताओं को कि वे पिछले 11 सालों से शास्कीय माध्यमिक उच्च शिक्षा विद्याले बर्गी नगर में पदस्थ है। पिछले कई सालों से स्कूल के ही प्रिंसिपल द्वारा उन्हें शारीरिक संबंध बनाने के लिए दबाव बनाया जा रहा है। पीडित महिला ने शिकायत सौप अगर यह सही होगा तो सक्तिस्त कारवाई होगी। जहां पर बच्चे पढ़ने जाते हैं अपना भविश बनाने जाते हैं। वहां पर निरंतर एक टीचर की एक शिकायत आती थी हमारे NSUI के चात्र नेता अचलनाज जी के नेतिरत में आज हमारे चात्र नेता उस मामले को समझने गए। तो वहां पर देखा वहां पर जो घर पर बैठो अनियकों तरीके से उसको प्रतारित किया जा रहा था प्रतारना जेलते जेलते आज 9-10 मेहने उस बहन को बीद गए। जब उसकी हरकते सही नी हुई उसको घर भी बिठाने का काम करा। बहन ने डियो आफिस में शिकायत करी डियो गंच्याम सोनी उस प्रिस तक हो समझते उनने अपने अधिकारियों से भी जाज कराई है और हमको आश्वस करा है कि उस अयाश प्रिंस्पल के ऊपर F.I.R. होगी अगर इसके बाद भी F.I.R. नहीं होती है तो कांग्रिस पार्टी समूचे बरगी में आंदोलन करेगी उस अयाश प्रिंस्पल के घर करने आई हूँ जो हो मुझे प्रतारित कर रहे हैं और मैं यहाँ F.I.R. मैडम और सभी से यह मांग करती हूँ कि उनने ततकाल प्रभाव से निलंबित किया जाए ताकि उन पर जो भी गारिवाई होनी है वो निश्पक्ष हो सके Bureau Report, Dalop Mangaz News